कि Flipkart से ईएमआई पे डेबिट कार्ड पे कैसे फ़ोन लिया जाता है। अगर आप ईएमआई पे डेबिट कार्ड पर फ़ोन ख़रीदना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, Flipkart एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Flipkart पे दिया गया है Debit Card Emi. तो यहाँ पे आप डेबिट कार्ड से भी ईएमआई पे फ़ोन ले सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नो मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट है और नो डॉक्यूमेंट, कोई भी डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करने का आवश्यकता नहीं है। नो डाउन पेमेंट, कोई भी डाउन पेमेंट आपको करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। बैंक का अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो आप यहाँ पे ईएमआई पे फ़ोन ले सकते हैं। Kotak bank, ICICI bank, IDFC first bank, HDFC bank का भी डेबिट कार्ड अगर है तो आपको यहाँ पे ईएमआई पे फ़ोन आपको मिल जाएगा। उससे पहले आपको एक एसएमएस करना पड़ेगा Flipkart को, जो कि आप एलिजिबल है या नहीं है। अगर आप डेबिट कार्ड से ईएमआई पे फ़ोन लेना चाहते हैं तो आपको ये जो नंबर दिख रहा है इस नंबर से आपको एसएमएस करना है ताकि एलिजिबल आपका चेक हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे मैसेज बॉक्स ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम मैसेज टाइप कर देंगे। तो यहाँ पे नंबर है फाइव सेवन फाइव सेवन और फाइव। इस नंबर से आपको सेंड करना है। क्या सेंड करना है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे डी और सी देंगे, उसके बाद यहाँ पे कैपिटल में ई एम आई दे देंगे। ऐसा करने के बाद आप यहाँ पे सेंड कर देंगे और सेंड करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ देर में आपके पास एक मैसेज आ जाएगा कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो। एलिजिबल होने के बाद आप फिर इसी पेज पे आ जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नो मिनिमम बैलेंस आपको रखना पड़ेगा डेबिट कार्ड में। अगर कुछ भी रुपया नहीं है तब पर भी आप मोबाइल यहाँ पे ईएमआई पे ले सकते हैं। Pay in monthly installment with interest rate applicable include. तो जो भी आप यहाँ पे मोबाइल लेंगे, कोई भी सामान लेंगे तो आपको मंथली जो इंस्टॉलमेंट बनेगा उस पर इंटरेस्ट रेट भी इंक्लूड रहेगा। उसके बाद कैसे यहाँ पे आपको कोई भी मोबाइल ख़रीदना है तो कैसे आपको यहाँ पे बाय करना है ईएमआई पे, वो यहाँ पे दिखाया गया है। आपको बताया गया है कैसे आपको मोबाइल लेना है Flipkart से ईएमआई पे डेबिट कार्ड पे। तो सबसे पहले कोई भी आप मोबाइल सर्च कर लेंगे और सर्च करने के बाद यहाँ पे बाय नो पे क्लिक कर देंगे और बाय नो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने में पेमेंट का जो मेथड आएगा ईएमआई आएगा, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो भी आपका बैंक अकाउंट का डेबिट कार्ड है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद यहाँ पे आपको जो है ईएमआई पे डेबिट कार्ड के द्वारा आपका फ़ोन यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये जो ऑप्शन दिखाया जाता है Debit Card Emi, तो ये ऑप्शन आपको कैसे मिलेगा ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, तो चलिए हम आपको यहाँ पे एक मोबाइल ख़रीद के दिखाते हैं। यहाँ पे ओप्पो मोबाइल लेना चाहते हैं तो ओप्पो मोबाइल यहाँ पे सर्च कर देते हैं। इनमें से आप कौन सा मोबाइल लेना चाहते हैं उस पर आप सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे बाय नो है, उससे पहले यहाँ पे देख सकते हैं व्यू प्लान पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो भी बैंक का आपका डेबिट कार्ड है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इंस्टॉलमेंट दिखाया जाएगा। अगर आप तीन महीने के लिए इंस्टॉलमेंट पे करना चाहते हैं ईएमआई पे तो यहाँ पे चार हज़ार नौ सौ चौवालीस रुपया लगेंगे और चौदह परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा। टोटल यहाँ पे चौदह हज़ार आठ सौ तीस रुपया हो जाता है। इस तरह से छः मंथ का है, नौ मंथ का है, बारह मंथ का, इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अगर आप इस मोबाइल को लेना चाहते हैं तो बाय नाउ पे आप क्लिक करेंगे और बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यू पे जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक कर लेंगे। पेमेंट आपको बोला जाएगा करने के लिए, तो यहाँ पे आपको payment debit card credit card पे आपको सेलेक्ट नहीं करना है, तो यहाँ पे आपको ईएमआई पे सेलेक्ट करना है, एज ए इंस्टॉलमेंट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है, तो बाय हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही फ़ोन बाय हो जाता है, तो ये जो डेबिट कार्ड का ऑप्शन है तो यहाँ पे आपको दो तरीके से ऑप्शन मिलने वाला है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी के ऊपर आप क्लिक करेंगे, इसके बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे क्रेडिट कार्ड पे, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे इस पेज को ऊपर कर देंगे। ऊपर करने के बाद यहाँ पे देखिए debit card EMI partner offer, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के आपको यहाँ पे दिखेगा Debit Card EMI, तो यहीं से आप पूरा डिटेल या जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद एक और तरीका मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से यहाँ पे आपको उस पेज पे आना है। जैसे कि यहाँ पे आपको सर्च वाले ऑप्शन है, तो यहाँ पे जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप लिख देंगे Debit Card EMI, तो डायरेक्ट आप उसी पेज पे पहुँच जाएंगे। जैसे EMI on debit card, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इसी पेज पे पहुँच जाएंगे। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले आप एसएमएस करेंगे, अगर आपको वहाँ से मैसेज आ जाता है, अगर आप एलिजिबल हो तो आप यहाँ पे मोबाइल ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मिनिमम ऑर्डर जो है, आप कोई भी मोबाइल लेते हैं पाँच हज़ार से ऊपर आप जो है मिनिमम ऑर्डर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह से आप Flipkart के ऐप्स पे डेबिट कार्ड के ईएमआई के ज़रिए आप फ़ोन परचेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिला होगा।